नमस्कार दोस्तों, जय हिंद सभी को। मैं Vikash Gupta आपके बीच फिर हाजिर हूँ एक और नया वीडियो लेकर के। ये हमारा दूसरा वीडियो है दोस्तों। पहले वीडियो में हमने डिस्कस किया था अकाउंट्स के बारे में, book-keeping के बारे में और डबल एंट्री सिस्टम के बारे में, जिसमें हमने सिंगल एंट्री सिस्टम को भी पढ़ा था। इनके एडवांटेज और डिसएडवांटेज हमने डिटेल में डिस्कस किए थे और वहाँ से क्या क्वेश्चंस बनने के चांसेस होते हैं वो भी हमने एक साथ डिस्कस किया था। तो अगर आपने पहला वीडियो नहीं देखा है तो आप पहले फर्स्ट वीडियो देख लीजिए ताकि आपकी जो कॉन्टिन्यूटी है वो बनी रहे, क्योंकि अगर कोई भी टॉपिक स्किप होता है और वहाँ से अगर क्वेश्चन बनता है तो फिर आपका नुकसान हो जाएगा, है ना। तो सबसे पहले अब हम बात कर रहे हैं डबल एंट्री सिस्टम में अप्रोचेस के बारे में। अप्रोचेस का मतलब क्या है? सबसे पहले हम बात करेंगे ट्रेडिशनल अप्रोच की, जिसको हम ब्रिटिश अप्रोच भी कहते हैं। तो ट्रेडिशनल अप्रोच का एक अल्टरनेटिव नेम और है, that is British approach. British approach, है ना। ब्रिटिश अप्रोच के अकॉर्डिंग हम जो अकाउंट्स होते हैं उन्हें दो पार्ट्स में क्लासिफाई करते हैं, एक पर्सनल अकाउंट और दूसरा इम्पर्सनल अकाउंट। आपने ये जरूर पढ़े होंगे, पर्सनल अकाउंट क्या होते हैं और इम्पर्सनल अकाउंट क्या होते हैं, ये सब हम डिटेल्ड में डिस्कस करेंगे आगे एक एक करके। तो पर्सनल जो है वो पर्सन से रिलेटेड है, पर्सनल मतलब पर्सन, इम्पर्सनल मतलब जो डायरेक्टली किसी पर्सन से रिलेटेड नहीं होते, है ना। कैसे वो हम देखेंगे। जैसे पर्सनल में नेचुरल हो सकता है, आर्टिफिशियल हो सकता है, रिप्रेजेंटेटिव हो सकता है। नेचुरल जैसे मेरा नाम है विकास, आपका राज, शेखर, अनीता, गीता, रमन, मोहन, है ना। तो ये सब नेचुरल हैं जो बाय बर्थ हमें मिलते हैं, है ना, जो बाय बर्थ हमें मिलते हैं। आर्टिफिशियल जो हम रखते हैं, जैसे टाटा इंडस्ट्री हो गई, रिलायंस हो गया, है ना, जैसे टाटा हो गया, रिलायंस हो गया, है ना, इन्फोसिस हो गया, है ना, एमबीए चाय वाला हो गया, लेंस कार्ट हो गया, अमेज़न हो गया, मतलब आप समझ रहे हैं ना, एटसेट्रा, है ना। तो ये जो चीजें हैं ये आर्टिफिशियल हैं, इन्हें कोई कॉपी नहीं कर सकता। अच्छा, अब आप कहेंगे कि सर रखते नेचुरल भी तो नाम रखे जाते हैं, आर्टिफिशियल भी रखे जाते हैं, तो दोनों में डिफरेंस क्या? देखिए, राम जो है, राम नाम जो है वो बड़ा कॉमन है, है ना। गीता जो नाम है बड़ा कॉमन है, कोई भी कॉपी कर सकता है, क्या आपका उस पर लीगल, लीगल राइट थोड़ा ही है? नहीं है ना। तो ये नाम कोई भी रख सकता है, कोई भी कॉपी कर सकता है, इसलिए उनको नेचुरल कहा गया। आर्टिफिशियल का मतलब क्या होता है कि ये जो नाम है ना वो कोई कॉपी नहीं कर सकता। अब टाटा का नाम कोई कॉपी थोड़ी कर सकता है, रिलायंस का नाम कोई कॉपी नहीं कर सकता, इन्फोसिस का नाम कोई कॉपी नहीं कर सकता, एमबीए चाय वाले का नाम कोई कॉपी नहीं कर सकता। तो इसीलिए आर्टिफिशियल का मतलब क्या हो गया, ऐसे जो हमने रखे हैं और इन्हें कोई कॉपी ना कर सके, है ना। अच्छा, रिप्रेजेंट, जो किसी को रिप्रेजेंट करें, जैसे आउटस्टैंडिंग, कि हमने किसी से कोई सर्विस ली और हमें उसको कुछ अमाउंट पे करना रह गया, प्रीपेड, एक्रूड, अनएक्रूड, ये सारी जो चीज़ें, मतलब किसी से या तो लेना है, जहां पर एक आइडेंटिफिकेशन होता है, एक आइडेंटिटी होती है। आइडेंटिटी किस चीज की होती है कि या तो हमें रिसीव करना है किसी व्यक्ति से या हमें पे करना है किसी व्यक्ति को। अब वो व्यक्ति कौन हो सकता है, वो आर्टिफिशियल भी हो सकता है और नेचुरल भी हो सकता है। तो कुल मिलाकर के हम बात किसकी कर रहे हैं, किसी पर्सन की बात कर रहे हैं, इसीलिए इस कैटेगरी को हमने किसमें रखा है, पर्सनल में रखा है। तो जब हम पर्सन मतलब जो व्यक्तियों की बात करता है। तीसरा सेकंड इम्पर्सनल अकाउंट। इम्पर्सनल जो व्यक्तियों की बात नहीं करता, जैसे रियल अकाउंट है। अब रियल में क्या होता है, टेंजिबल, टेंजिबल जो दिखाई दे सकते हैं, जो, जो क्या हो सकते हैं, दिखाई दे सकते हैं, जिन्हें हम देख सकते हैं, जिन्हें हम देख सकते हैं, है ना। और इंटेंजिबल जो दिखाई नहीं दे, देते, जो दिखाई नहीं देते, जिन्हें हम नहीं देख सकते। और नॉमिनल जो होते हैं वो होते हैं अवास्तविक खाते। कैसे होते हैं, अवास्तविक। हिंदी में थोड़ी गड़बड़ हो सकती है लिखने में, तो थोड़ा मैनेज कर लेना। अवास्तविक खाते, है ना। तो नेचुरल प्राकृतिक खाते, आर्टिफिशियल कृत्रिम खाते और रिप्रेजेंटेटिव जो आपको किसी चीज को क्या करते हैं, इसका मेरे को एग्जैक्ट मीनिंग नहीं याद आ रहा है। रिप्रेजेंटेटिव समझ लीजिए कि जिस व्यक्ति, जब आपको लगे कि हमें किसी व्यक्ति को या तो पैसा देना है या किसी व्यक्ति से पैसा लेना है, संबोधित कह सकते हैं, संबोधित खाते। रियल खाते होते हैं, ठीक है, और दूसरे होते हैं ये रियल खाते जो होते हैं ये वास्तविक खाते होते हैं, वास्तविक खाते जिनमें ल-, जिनमें एसेट्स को हम इंक्लूड करते हैं। किनको इंक्लूड करते हैं, एसेट्स। एसेट्स माने संपत्ति, तो ठीक है ना। और अवास्तविक जिनमें हम लाभ या हानि, प्रॉफिट और लॉस, मतलब इसमें सभी प्रकार के खर्चे, व्यय, हानि, आय या प्राप्ति, है ना, प्रॉफिट, इनकम, गेन, रिसीप्ट्स या कोई भी एक्सपेंस जो हम कर रहे हैं या जो भी लॉस हमें हो रहा है, वो सबका सब किसमें रिकॉर्ड किया जाता है, नॉमिनल अकाउंट में, है ना। तो ये सब क्लियर होगा आपको। इसके आगे एक एक करके हम डिस्कस कर लेते हैं कि रियल अकाउंट क्या होते हैं, पर्सनल अकाउंट क्या होते हैं और इनके जो रूल्स हैं वो क्या हैं। तो ये तो आपको क्लियर हो गया होगा पर्सनल अकाउंट क्या होता है, रियल अकाउंट क्या होता है, नेचुरल क्या होता है, नॉमिनल क्या होता है, है ना। तो एक बार आप इसे देख लीजिएगा। चलिए आगे हम बात करते हैं। आगे जब हम बात करते हैं तो ये इसके रूल्स के बारे में हम बात करते हैं। अच्छा, इसमें टेंजिबल के मैं बता देता हूँ। टेंजिबल में जैसे जो दिखाई दे सकती हैं, जैसे बिल्डिंग हो गया, बिल्डिंग हो गया, फर्नीचर हो गया, है ना, या टूल्स हो गया, मशीनरी हो गई। इंटेंजिबल जो दिखाई नहीं दे सकती, जैसे कॉपीराइट। अब जैसे ये कंटेंट है, ये लिखा हुआ है, इस पर मेरा कॉपीराइट है, है ना, तो इसे कोई कॉपी नहीं कर सकता, तो ये दिखाई थोड़ी दे रहा है, बस दिखाई दे रहा है कि हाँ सामने कुछ लिखा हुआ है, लेकिन कॉपीराइट है ये थोड़ी दिख रहा है। ट्रेडमार्क, क्या ट्रेडमार्क, सॉफ्टवेयर, ये हमारे क्या होते हैं, ये हमारे इंटेंजिबल एसेट्स होते हैं, है ना। चलिए, रियल अकाउंट का रूल होता है, रियल क्योंकि मैंने बताया था एसेट से रिलेटेड है, तो debit what comes in and credit what goes out. बहुत सीधी सीधी सी कहानी है। जो भी व्यापार में आएगा, आगम, कम्स इन मतलब आगम, है ना, और गोज आउट मतलब जाना, गोज आउट मतलब जाना। डेबिट का मतलब होता है ऋणी और क्रेडिट का मतलब होता है धनी। तो अगर व्यापार में कुछ आ रहा है तो डेबिट कर दो, ऋणी कर दो, व्यापार से कुछ जा रहा है तो क्रेडिट कर दो, है ना। क्लियर है बात। इसके बाद बात करते हैं हम किस चीज की, पर्सनल अकाउंट्स की। पर्सनल अकाउंट्स व्यक्तिगत खाते। व्यक्तिगत में डेबिट द रिसीवर, रिसीवर कौन होता है, प्राप्त करने वाला, और गिवर कौन होता है? देने वाला। अब देखो ये दोनों में नोट्स बन रहे हैं, ये बेशक लिखे इंग्लिश में रहे, लेकिन मैं आपको एक एक चीज प्रॉपर टू प्रॉपर हिंदी में लेकर के चल रहा हूँ, है ना, और मैं बोल भी हिंदी में ही रहा हूँ। तो इस बात से मत घबराइएगा कि ये तो इंग्लिश में नोट्स बने हुए हैं, कोई बात नहीं, इंग्लिश में नोट्स बने हुए तो क्या हुआ, एक एक एक्सप्लेनेशन तो आपके पास हिंदी में आ रही है, तो आप उससे नोट्स बनाइएगा, ठीक है। जितने ज़्यादा आप नोट्स बनाएंगे उतना ज़्यादा आपके लिए ज़्यादा बेनिफिट रहेगा, वो चीज़ आपको याद भी रहेगी, लॉन्ग टर्म के लिए भी रहेगी और आपके माइंड में भी वो चीज़ रहेगी, क्योंकि ये चीज़ आपको फिर बच्चों को भी पढ़ानी है। कई कई बच्चे तो ऐसे होते हैं जो मतलब बहुत टाइम पहले से एजुकेशन से एक तरह से क्या हो जाता है, शादी वगैरह हो गई और बस घर परिवार में लग गए या कोई किसी काम वगैरह में लग गए और काफ़ी टाइम बाद जो है वो अब पढ़ना शुरू कर रहे हैं, तो बहुत सारी जो चीज़ें हैं वो ब्लर हो चुकी हैं, है ना। खैर नॉमिनल अकाउंट, बट मेन चीज़ ये है कि करना है बस, है ना, हो जाना चाहिए। और होना ऐसा चाहिए कि अगर जॉब लग जाए, वैसे तो लगेगी लगेगी, तो अगर जैसे ही जॉब लगे तो बच्चों को हम तुरंत बता सकें और बच्चे भी कहें कि हाँ वास्तव में हमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जो है पता चल रही है। क्योंकि Commerce एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें अल्टीमेट इंफॉर्मेशन इंक्लूडेड है, सारी की सारी इकोनॉमी इसमें है ना। खैर नॉमिनल अकाउंट का मतलब क्या होता है? अवास्तविक खाते, है ना। रियल वास्तविक, पर्सनल व्यक्तिगत और नॉमिनल अवास्तविक, है ना। मैं लिख देता हूं, लिखने की जरूरत है क्या? चलो ऐसे ही समझ लो। रियल, क्योंकि उसमें फिर टाइम लगेगा, मैंने ऊपर लिख दिया था वैसे। रियल वास्तविक, पर्सनल व्यक्तिगत, नॉमिनल अवास्तविक खाते, है ना। इसमें क्या होता है? Debit all expenses and losses. अब बताओ एक्सपेंस क्या मतलब होता है? खर्चा। लॉसेस का मतलब क्या होता है? हानि या नुकसान। इनकम का मतलब क्या होता है? आय। और गेन का मतलब क्या होता है? प्राप्ति, फायदा, लाभ। तो जितनी भी आपके खर्चे हैं या हानियां हैं उनको क्या करते हैं हम? डेबिट करते हैं। और जितनी भी हमारी आय और लाभ है उन सबको हम क्या कर देते हैं? क्रेडिट कर देते हैं, है ना। तो यहां तक मैं समझता हूं कि ये तीन चीजें क्लियर है। डेबिट what comes in, जो भी आएगा वो डेबिट होगा, जो भी जाएगा वो क्रेडिट होगा। रिसीवर को डेबिट करेंगे और क्रेडिट जो है गिवर को कर देंगे। एक्सपेंस और लॉसेस डेबिट हो जाएंगे और इनकम और गेन्स क्या हो जाएंगे हमारे? क्रेडिट हो जाएंगे, है ना। अच्छा, मॉडर्न अप्रोच क्या कहती है? मॉडर्न अप्रोच जो है वो हमारी बैलेंस शीट के ऊपर डिपेंडेंट है। किसके ऊपर डिपेंडेंट है? Balance sheet. Balance sheet में दो चीजें होती हैं ना आपकी, कौन कौन सी? एक तो एसेट होती है और एक लायबिलिटी होती है। अब हमें तो यही पता है कि लायबिलिटी होती है, लेकिन बहुत कम लोगों को पता होता है कि जो लायबिलिटी होती है ना उसमें दो डाइवर्सिफिकेशन होते हैं। कौन कौन से सर?
देखिए एक तो होता है, मैं इधर बता देता हूँ, इसको अमेरिकन अप्रोच भी कहते हैं, ये ध्यान में रखना। जो ट्रेडिशनल है उसको ब्रिटिश अप्रोच कहते हैं और इसको अमेरिकन अप्रोच कहते हैं, और इसको अकाउंटिंग इक्वेशन अप्रोच भी कहते हैं। ये इसके अल्टरनेटिव नेम्स हैं। कभी पता चले अकाउंटिंग इक्वेशन अप्रोच आ गया या अमेरिकन अप्रोच आ गया तो आप कहने लगे कि साहब अमेरिकन अप्रोच क्या होता है। मैंने कहीं किसी को देखा नहीं है कि किसी ने मॉडर्न अप्रोच के साथ अमेरिकन अप्रोच का नाम जोड़ा हो। बहुत सारी क्लासेस तो मैंने भी ली हैं, है ना। तो ये एक बात है, है ना। मतलब आप कोई कंटेंट कर रहे हैं ना तो वो डेप्थ में होना चाहिए। वहाँ से अगर सीधा क्वेश्चन बने, वो अगर क्वेश्चन सपोज करो एक क्वेश्चन बन गया, modern approach of accounting is based on which approach, American, British, Arab, Indian, American approach है, है ना। तो बहुत तरह तरह की चीजें हैं। चलिए क्या होता है इसमें, आपने ये तो देखा होगा कि हमारी जो बैलेंस शीट होती है वो दो पार्ट में डिवाइडेड होती है, एसेट और लाइबिलिटी। उल्टा लिख दिया मैंने, यहाँ पे कर देते हैं। यहाँ लाइबिलिटी साइड आती है और यहाँ क्या आती है आपकी एसेट साइड। अब जो लाइबिलिटीज होती है ना वो दो तरह की होती है, एक तो होता है इक्विटी और एक होता है डेप्ट। इक्विटी का मतलब होता है ऑनर का पैसा, मालिक का पैसा, ऑनर्स फंड, जो हमारा खुद का पैसा है, जो मेरा खुद का पैसा है। सपोज करो मैंने कोई फर्म स्टार्ट करी, मैंने एक कैफे खोला, ये मैं हूं, और मैंने इस कैफे में पांच लाख रुपए लगाए, तो ये पांच लाख रुपए किसके हैं? ये मेरा पैसा है, ऑनर फंड है। और मैंने बाहर से दो लाख रुपए लिए, तो ये कौन सा है? बोरोड मनी, आउटसाइडर्स फंड। तो जो डेप्टर होता है वो उसको कहते हैं हम आउटसाइडर मनी या आउटसाइडर्स फंड। क्लियर ये वाली बात? तो इसी को लेकर के ये जो इक्वेशन है वो बनी, जिसको कहा हमने assets is equal to liabilities plus equity. Clear है वाली बात? चलिए अब इसमें होता क्या है, इसमें एसेट्स अकाउंट होते हैं, कैपिटल अकाउंट होते हैं और लाइबिलिटी अकाउंट होते हैं। ये कहानी सब में वही है। डेबिट अगर आपकी एसेट क्या होगी, बढ़ेगी। अगर आपकी एसेट बढ़ रही है तो क्या कर दो, पेन चेंज कर देता, डेबिट कर दो। और अगर आपकी एसेट कम हो रही है क्या कर दो, क्रेडिट कर दो। अच्छा एक बात ध्यान देना, क्या हो रहा है, एसेट बढ़ रही है। इसका मतलब एसेट बढ़ेगी कब, जब बिजनेस में वो आएगी।
जब बिजनेस में वो आएगी, बिजनेस में आएगी। और एसेट कम कब होगी? जब बिजनेस से वो जाएगी। तो अगर एसेट बिजनेस में आ रही है तो डेबिट करेंगे और बिजनेस से जा रही है तो क्रेडिट करेंगे। सही बात है। आ जाइए यहाँ पर रियल अकाउंट में आपने क्या लिखा है? डेबिट what comes in और क्रेडिट what goes out, है ना? समझ आ गया। कैपिटल में क्या होता है साहब? Credit represent an increase in capital. अगर आपकी कैपिटल बढ़ रही है तो उसको क्या करेंगे आप? क्रेडिट करेंगे। और अगर आपकी कैपिटल कम हो रही है, डिक्रीज हो रही है, तो क्या करेंगे? मैं इसको रब कर देता हूं, एक मिनट देना जरा। देखिए लाइबिलिटीज क्या हो रही है, कैपिटल क्या हो रही है, कैपिटल की हम बात कर रहे हैं, तो कैपिटल क्या हो रही है? कैपिटल बढ़ रही है। अगर कैपिटल, कैपिटल अगर बढ़ेगी तो क्या होगा? क्रेडिट होगा। क्लियर है? कैपिटल मतलब पूंजी, तो पूंजी अगर बढ़ेगी तो क्रेडिट होगा। और कैपिटल अगर घटेगी, इसका पेन चेंज कर देता हूं, कैपिटल अगर घटेगी तो क्या करेंगे उसको हम? डेबिट करेंगे। क्लियर है? अब मुझे एक बात बताओ, कैपिटल बढ़ेगी कैसे? कैपिटल का बढ़ना सीधा सीधा किस पर डिपेंडेंट है? <coughs> सॉरी, प्रॉफिट पर। और कैपिटल का घटना किस पर डिपेंडेंट है? सीधा सीधा आप कहोगे सर लॉस पर। तो अगर प्रॉफिट होगा तो क्या होगा? क्रेडिट होगा। लॉस होगा तो क्या होगा? डेबिट होगा। ठीक है सर, आ जाइए यहाँ पे। लॉस होगा तो डेबिट, और अगर प्रॉफिट या गेन होगा तो क्रेडिट। कुछ अलग लिखा है नहीं ना, सेम है यहां पर आपने लिखा था अगर एसेट बढ़ेगी या बिजनेस में आएगी तो डेबिट, और अगर एसेट कम होगी या बिजनेस से जाएगी तो क्रेडिट। तो अगर कम्स इन है तो डेबिट होगा, कम्स गोज आउट है तो क्रेडिट होगा। कई बार बच्चे बड़े कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये दोनों अलग अलग हैं, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आपकी लाइबिलिटी बढ़ रही है, अगर आपकी लाइबिलिटी बढ़ रही है क्रेडिट, और अगर आपकी लाइबिलिटी घट रही है डेबिट। अगर आपकी लाइबिलिटी बढ़ रही है तो क्रेडिट, और अगर आपकी लाइबिलिटी घट रही है तो डेबिट। क्लियर है? बस ये इसमें एक चीज ध्यान में आपको रखनी है। चलिए इसके बाद क्या आता है, रेवेन्यू और इनकम और गेन अकाउंट। अब आपने ऊपर क्या पढ़ा था वो देख लेते हैं। Debit all expenses and losses ना, बस ये ध्यान में रखना। देखो अगर प्रॉफिट बढ़ रहे हैं क्रेडिट कर दो, और अगर प्रॉफिट्स कम हो रहे हैं तो डेबिट कर दो। क्लियर है? यहां पर, यहां पर यही चीज लिखी हुई है। जो आपके credit represent an increase in revenue. Credit का मतलब क्या होता है, अगर आपका रेवेन्यू बढ़ रहा है, इनकम बढ़ रहा है, गेन बढ़ रहा है। और अगर आपका रेवेन्यू, इनकम और गेन क्या हो रहा है, डेबिट होगा कब, अगर वो घट रहा है तो। बहुत सीधी सीधी सी बात है। क्लियर है? एक्सपेंसेस एंड लॉसेज अकाउंट, बहुत सीधी बात है साहब। अगर एक्सपेंस और लॉस होंगे तो हम डेबिट कर देंगे, एक्सपेंस और लॉस अगर कम हो जाएंगे तो हमारा, अरे एक्सपेंस कम होंगे तो आपका प्रॉफिट बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा, बिल्कुल बढ़ जाएगा। और अगर आपका प्रॉफिट बढ़ जाएगा तो उसको हम क्या करते हैं, क्रेडिट। सारे के सारे इंटर रिलेटेड है। चलिए याद करने का क्या तरीका है साहब, पेन चेंज कर देता हूं। देखो बड़ा इंटरेस्टिंग तरीका निकाला है, डेड क्लिक, डेड क्लिक। तो एक तो डेड है और एक क्लिक है, एक तो डेड है और एक क्लिक है। डेड का मतलब क्या है, debit to increase expenses, debit to increase expenses और एसेट एंड ड्राइंग अकाउंट। तो डेबिट क्या होगा, अगर आपके खर्चे बढ़ रहे हैं, अगर आपका खर्चा हो रहा है तो डेबिट होगा, एसेट है तो डेबिट होगा, ड्राइंग है तो डेबिट होगा। अच्छा, अगर आपकी लायबिलिटी है, इनकम है और कैपिटल है तो क्या होगा, वो क्रेडिट होगा। क्लिक, क्रेडिट क्या होगा, लायबिलिटी, इनकम और कैपिटल। डेबिट क्या होगा, देखो डी से डेबिट और इसका जो सी है उसका मतलब है क्रेडिट। तीन तीन चीजें ले ली हैं, एक्सपेंस, एसेट, ड्राइंग। एक्सपेंस खर्चे, एसेट संपत्ति, ड्राइंग आहरण। ड्राइंग को लिख देता हूं।
आहरण। अगर किसी भी वर्ड की कोई हिंदी समझ नहीं आ रही है ना या रह जाती है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, है ना, कि क्या है ये, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी अपना जो है Telegram Channel भी है, तो आप Telegram Channel पर भी अपनी क्वेरीज सेंड कर सकते हैं और बाकी आप मेल के थ्रू भी कनेक्ट हो सकते हैं, है ना। कोई क्वेरी है तो आप मेल कर दीजिए। बाकी इंस्टाग्राम और फेसबुक के थ्रू भी आप कनेक्ट हो सकते हैं। तो बहुत सारे Platform है कनेक्ट होने के, तो आप कहीं से भी मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं और अपनी क्वेरीज को शेयर कर सकते हैं, है ना। अच्छा चलिए, तो डेड क्लिक ये ध्यान में रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। हिस्ट्री ऑफ book-keeping, देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से क्वेश्चन भी बना था, ल्यूका पैसियोली। अब पैसियोली की स्पेलिंग यही नहीं होती है, ये भी होती है और ये भी होती है। ये कौन थे? ये इटालियन मैथमेटिशियंस थे। कौन थे? Italian mathematician. एंड इन्हें ल्यूका दी बोर्गो भी कहा जाता था। उनके बर्थ के बाद इन्हें ल्यूका दी बोर्गो भी कहा जाने लगा और इन्हें father of accounting and book keeping भी कहते हैं। देखिए अब इसमें ल्यूका पैसियोली है ना, पैसियोली, पैसियोलो और इटालियन मैथमेटिशियन का मतलब मैं लिख सकता हूँ, इटालियन तो इटालियन ही लिखा जाएगा, बाकी मैथमेटिशियन को गणितज्ञ बोलते हैं, है ना। और इन्हें ल्यूका दी बोर्गो, उनके जन्म के बाद से उन्हें ल्यूका दी बोर्गो के नाम से जाना जाने लगा और उन्हें अकाउंटिंग एंड book-keeping, है ना, अकाउंटिंग एंड book-keeping का क्या कहा जाता है? फादर कहा जाता है, ठीक है, पुस्तपालन एवं लेखांकन का पिता। अकाउंटिंग मतलब लेखांकन और book-keeping मतलब पुस्तपालन, ठीक है। तो इनका पिता भी कहा जाता है, the father of accounting and book keeping कौन है? लूका पैसियोली। कई बार क्वेश्चन आ जाता है आपका, who is the father of accounting and book keeping, तो Luca Pacioli, Luca Paciolo and Luca Paciolo, और एक इनकरेक्ट दे देगा और आपसे पूछ लेगा विच वन इज इनकरेक्ट या विच वन इज करेक्ट पूछ लेगा, चार गलत दे देगा और इनमें से कोई एक, अब आपने या तो मैं जहां तक मानता हूं या तो आपने मोस्ट प्रोबेबली ये पढ़ा है, और अगर पढ़ा होगा तो आपने इसको पढ़ा होगा, आपने इन दोनों नामों को कभी नहीं देखा होगा, है ना। एग्री है ना, सही बोल रहा हूं ना? आपने इसको नहीं नहीं देखा होगा, इसको और इसको, इसको भी हो सकते देखा हो, लेकिन ये यार आप नहीं जानते होंगे, है ना। खैर आगे बढ़ते हैं। अच्छा जी, तो book-keeping की शुरुआत किसने करी थी? लूका पैसियोली ने करी थी। ये कौन थे? इटालियन गणितज्ञ थे, इटली के गणितज्ञ थे, ये समझ लीजिए, इटली के, इटालियन मतलब इटली के, इटली के गणितज्ञ या गणित के विद्वान, है ना। कब इन्होंने इसकी शुरुआत कब करी थी? 1494, 1494 में। किस जगह पर करी थी? वेनिस शहर था।
वेनिस शहर नाम की एक जगह थी इटली में। वेनिस शहर था, किसमें था? इटली में। और उनकी पहली बुक का नाम था सुमा दी अर्थमेटिका ज्योमेट्रिया प्रपोर्शनेटा एट प्रपोर्शनेटलिटा। ये जो नाम है ना, ये इटली में ही है। ये, ये, ये जो वर्ड्स है ना, ये इटालियन वर्ड्स हैं, तो ये आपको ऐसे याद करने पड़ेंगे साहब, इसकी हिंदी तो नहीं संभव है। वाज पब्लिश्ड, प्रकाशित हुई है ना। उसमें उस वक्त एक इनका आर्टिकल प्रिंट हुआ था, उस आर्टिकल में इन्होंने book-keeping और अकाउंटिंग के बारे में बताया था। तो एक तो ये चीज़ है कि लूका पैसियोली जो book-keeping है उसकी शुरुआत जो करी थी नाइनटीन सॉरी फोर्टीन नाइनटी फोर में लूका पैसियोली जो इटालियन मैथमेटिशियन थे, जिनकी एक बुक का नाम था समा द अर्थमेटिशिया ज्योमेट्रिया प्रपोर्शनेटा एट प्रपोर्शनलिटा, है ना। और इसके अलावा दूसरी इंफॉर्मेशन आपके सामने ये है, मैं पेन चेंज कर देता हूँ कि मेसोपोटामिया और बेबीलोन, है ना, ये दो सभ्यताएं थी। मेसोपोटामिया तो आपने सुना भी होगा, एक बेबीलोनियन थी बुक की, इसके जो बुक कीपर थे, मतलब यहाँ पर जो किताबें, जो आपके बुक्स ऑफ अकाउंट्स हैं, जो आपकी खाता पुस्तकें हैं, उनको जो रखा जाता था वो क्ले की टैबलेट्स होती थी। क्ले मतलब मिट्टी, क्ले मतलब मिट्टी की कुछ टैबलेट्स होती थी that may date back as far seven thousand years and two two thousand six hundred B C E respectively. मतलब सात हजार साल पहले या छब्बीस सौ बिफोर क्रिस्ट से पहले जो था, छब्बीस सौ बी सी ई से पहले जो मेसोपोटामिया और बेबीलोनियन की जो सभ्यताएं थीं, वहाँ के जो व्यापारी थे वो अपना जो, जो भी उनका रिकॉर्ड होता था ना, जो भी उनकी, जो भी उनके लेन देन होते थे, जो भी उनके क्या होते थे लेन देन होते थे, वो उन सभी लेन देनों को वो क्ले टैबलेट्स पर लिखा करते थे और उन्हें रिकॉर्ड किया करते थे। तो ये भी आपके लिए मैं समझता हूँ एक नई इन्फॉर्मेशन है, है ना, जो शायद मोस्ट प्रोबेबली आपको हो सकता है कि नहीं पता हो कुछ लोगों को, लेकिन सबको नहीं पता हो, सबको पता हो ये ज़रूरी नहीं है। तो मेरा पर्पज़ यही था कि ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आप लोगों तक शेयर की जाए। तो दो इन्फॉर्मेशन है, एक लूका पैसियोली के बारे में है, एक लूका पैसियोली के बारे में है। नाइन, फोर्टीन नाइन्टी फोर में इन्होंने बुक लिखी थी, वेनिस में इनका जन्म हुआ था, इटली के ये रहने वाले थे, इटालियन मैथमेटिशियन इनको कहा जाता था और इन्हें लूका दी बोर्गो पैसियोली और पैसियोलो के नाम से भी जाना जाता था। मेसोपोटामियन बेबीलियोनियन के जो बुक कीपर होते थे, है ना, जो किताबें रखने वाला होता है, वो क्ले की टैबलेट्स पर लिखा करते थे। और ये जो बात है ये सात हजार साल पहले छब्बीस सौ बी सी ई की बात है। I hope यहाँ तक की जो बातें हैं वो क्लियर हो गई होंगी, है ना। थोड़ी हिस्ट्री है। एडवांटेज क्या है? स्टेचुरी प्रूफ, स्टेचुरी मतलब वैधानिक, वैधानिक, है ना, वैधानिक आपको उसकी आइडेंटिटी मिल जाती है, प्रूफ मिल जाता है। आप जब चाहें, अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है या अकाउंट्स में कोई हेर फेर हो रही है तो आप उसको ज्यूडिशियरी में, अदालत में उसको वेरिफिकेशन या प्रूफ के तौर पर क्या कर, एविडेंस के तौर पर क्या कर सकते हैं, दिखा सकते हैं। गलतियों, गलतियां कम से कम होती हैं, फ्रॉड एंड फॉर्जरी से प्रोटेक्ट हो जाता है, है ना। मतलब जो हम फ्रॉड वगैरह हो रहे हैं फर्म में तो वो क्रॉस चेक हो जाता है। क्या हो जाता है? क्रॉस चेक हो जाता है। क्या हो जाता है? क्रॉस चेक, क्रॉस चेक, है ना, जिससे जो फ्रॉड करने वाला व्यक्ति है, लापरवाही करने वाला व्यक्ति है, उससे जो लेखे हैं वो क्या हो जाते हैं, बच जाते हैं। मेक्स इजियर फॉर एनालाइज, आप इनको आसानी से, जो आपकी फाइनेंशियल परफॉर्मेंस है, क्या है, जो आपकी फाइनेंशियल परफॉर्मेंस है, मतलब आप कित की जो आप कितना बेहतर कर रहे हैं, आपके जो बिजनेस की स्ट्रेंथ है वो उसको आप आसानी से क्या कर सकते हैं, एनालाइज कर सकते हैं, कंपेयर कर सकते हैं। मतलब क्या है कि पिछले साल का कितना प्रॉफिट था, पिछले साल का फायदा और इस साल का फायदा, तो आप इन दोनों की आसानी से क्या कर सकते हैं, तुलना कर सकते हैं। जैसे पिछले साल आपने सपोज करो चौवन सौ रुपये कमाए, ये लास्ट ईयर का था, और इस साल आपने छह हजार आठ सौ रुपये कमाए, तो अब आप इनको एनालाइज भी कर सकते हो और कंपेयर भी कर सकते हो। मेक इजियर, आसानी होती है to present the financial information to investor. Investor कौन है? विनियोजक। कौन है? विनियोजक। विनियोजक कौन होते हैं? जो हमारे बिजनेस में पैसा लगा रहे हैं, जिन्होंने हमारे बिजनेस में क्या लगाया है, पैसा लगाया है, उन्हें विनियोजक कहा जाता है। अब कोई भी विनियोजक है या कोई भी इन्वेस्टर है, अब जाहिर सी बात है वो तो यही जानना चाहेगा ना कि हमें कितना फायदा हो रहा है या नहीं हो रहा है। बात सही है कि नहीं? विनियोजक, क्लियर। तो जितनी भी हमारी फाइनेंशियल मतलब लेखांकन से संबंधित जितनी भी सूचनाएं हैं, है ना, वो सभी सूचनाएं किसके पास प्रेषित कर दी जाती हैं? विनियोजक को आसानी से प्रेषित कर दी जाती है और उन्हें समझने में भी क्या होती है, आसानी। इजियर मतलब आसानी। Control over business activities. Business activity मतलब जितनी भी हमारी क्रियाएं हैं, कौन सी क्रियाएं? व्यापारिक। जितनी भी हमारी व्यापारिक क्रियाएं हैं उन सभी व्यापारिक क्रियाओं को हम क्या कर सकते हैं, नियंत्रित कर सकते हैं। कंट्रोल का मतलब होता है नियंत्रित करना।
कंट्रोल का मतलब क्या होता है? नियंत्रित करना, है ना। डिटेल्ड रिकॉर्डिंग, डिटेल्ड रिकॉर्डिंग का मतलब क्या होता है कि आपने डबल एंट्री सिस्टम रिकॉर्ड करना है। डबल एंट्री सिस्टम मतलब दोहरा लेखा प्रणाली। क्या यूज करना है आपको? दोहरा लेखा प्रणाली। दोहरा, दोहरा लेखा प्रणाली में क्या होता है कि आप प्रत्येक लेखे के क्या करते हैं, आप प्रत्येक लेखे के दो पक्ष लिखते हैं, लेने वाला भी और देने वाला भी, आप दोनों को लिखते हैं। तो उसका मतलब क्या है, आपने उसको डिटेल्ड में क्या करा है, रिकॉर्ड करा है। बोलो ये बात समझ में आ गई। It is easier to calculate tax. It is easier to calculate tax का मतलब क्या है कि आपको टैक्स मतलब कर को ज्ञात करने में कितना कर देना है, कितनी टैक्स लायबिलिटी है, कर दायित्व निर्धारण में सहायता, कर निर्धारण में सहायता। और आप बजट भी प्रिपेयर कर पाते हैं। देखो बजट को तो बजट ही लिखा जाता है, है ना। इसकी सहायता से आप क्या कर पाते हैं, बजट भी प्रिपेयर कर पाते हैं। क्लियर है ये वाली बात। इसके बाद हम बात करते हैं किसकी, ऑब्जेक्टिव ऑफ book-keeping की। किसकी हम बात कर रहे हैं, ऑब्जेक्टिव। इस अभी तक हमने इसके क्या पढ़े थे, अभी तक हमने इसके एडवांटेज पढ़े थे, क्या क्या फायदे हैं। अब क्यों बुक की बुक्स को क्यों मेंटेन करना जरूरी है, वैसे मैंने पहली वीडियो में आपको बताया था, अगर आपने नहीं देखी है तो आप देख लीजिएगा उसे। Recording the financial transaction in an orderly, हमने, हमने बात करी थी कि हम जो, अ, book-keeping में, बुक्स ऑफ अकाउंट्स में, है ना, जो भी हमारी लेखा पुस्तकें हैं उसमें जिन भी, अ, लेन देन को लिखा जाता है उन्हें हम किस ऑर्डर में लिखते हैं, किस प्रकार लिखते हैं, तो मैंने आपको बताया था क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर, क्रोनोलॉजिकल क्रमानुसार, किसके क्रम में, दिनांक के, डेट वाइज, और सिस्टमैटिक मैनर। सिस्टमैटिक मैनर जैसे आपने परचेज किया, गुड्स परचेज, तो आप क्या करोगे, आप सबसे पहले एक फॉर्मेट प्रिपेयर करोगे, ये हम आगे पढ़ेंगे। हालाँकि आप सबसे पहले क्या करोगे, एक फॉर्मेट प्रिपेयर करोगे, date, particulars, LF, amount debit और अमाउंट क्रेडिट। फिर आप यहाँ पे लिखोगे purchase account debit to cash account, बड़े सिस्टमैटिक तरीके से उस चीज को क्या होगा, लिखा जाएगा। देखिए ये आ गया, summarise the transaction in chronological order. तो आज की डेट, फिर कल की डेट, फिर नेक्स्ट डे, फिर next, next to next to next, है ना। ऑर्डरली लिखा जाता है, सिस्टमेटिक मैनर में लिखा जाता है, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लिखा जाता है। और मैंने आपको बताया भी था जो अकाउंट्स होते हैं वो हमारे कैसे होते हैं, किस फॉर्म में होते हैं, समराइज्ड फॉर्म में होते हैं। Provide financial information to both internal and external. Internal जैसे इंटरनल कौन हो सकते हैं, देखो इंटरनल कौन होता है, आगे पढ़ेंगे यूजर्स में। इंटरनल जैसे मैनेजमेंट, इंटरनल जैसे मैनेजमेंट, आउटसाइडर, आउटसाइडर जैसे बैंक, है ना। तो बहुत सारे बाहर के ऐसे यूजर्स होते हैं, है ना, और बहुत सारे जो हैं फर्म के अंदर के, बिजनेस के अंदर के ऐसे लोग होते हैं जिन्हें व्यापार से संबंधित सभी सूचनाओं की जानकारी करना आवश्यक होता है, है ना। तो जो हमारी book-keeping है वो इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों ही यूजर्स को क्या करा देती है, फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करा देती है। तो ये एक चीज है। इसके बाद लास्ट हम जब हम बात कर रहे हैं, तो लास्ट जब हम बात करेंगे बच्चे, तो लास्ट हमारा पॉइंट है detect potential error in recording of error, sorry recording of information. Detect potential error, detect potential error in recording of information. आप जब भी किसी सूच, इंफॉर्मेशन का मतलब होता है सूचना, रिकॉर्डिंग का मतलब होता है लिखना। देखिए मैं कोशिश कर रहा हूं मैक्सिमम टू मैक्सिमम हिंदी लिखने की, बट अगर एरर का मतलब होता है गलती, है ना, और पोटेंशियल का मतलब होता है अचानक से, है ना। तो अगर कोई गलती हो जाती है या भूल चूक में कोई गलती हो गई है या कोई भूल चूक हो गई है या हमने कोई गलत खाते लिख दिए या कोई गलत इंफॉर्मेशन लिख दी है या गलत अमाउंट लिख दी है, तो हमें उसकी जो सूचना है वो पता चल जाती है, डिडक्ट हो जाती है। पता लगाना, डिडक्ट का मतलब होता है पता लगाना। तो हम इसके बेसिस पर आसानी से पता लगा सकते हैं, है ना। तो ये हमारा जो है ये आज का एक टॉपिक है जो हमने अभी आपके साथ डिस्कस किया है। इसके बाद जब हम बात करेंगे इसके बाद जब हम बात करेंगे तो हम फिर अकाउंटिंग के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो अकाउंटिंग वाला जो टॉपिक है वो हमारा कल चलेगा। आज जो हमने डिस्कस किया है, आज जो हमने डिस्कस किया है वो केवल हमारा यही है, ठीक है, जहां पर हमने किस किस के बारे में, एक तो अप्रोचेस के बारे में डिस्कशन किया है, ठीक है, और इसकी हमने शॉर्ट फॉर्म दे, देखी थी डेट क्लिक के बारे में, book-keeping के बारे में हमने बात की है, उसके एडवांटेज और उसके ऑब्जेक्टिव्स के बारे में हमने बात की है। देखिए किसी भी चीज के बारे में, है ना, समझिएगा आप इस चीज को, किसी भी चीज के बारे में और टॉप पॉइंट टू पॉइंट बात करना, है ना, किसी भी चीज के बारे में क्या पॉइंट टू पॉइंट बात करना। जैसे अब मैं आपसे कहूं कि हर एक इंफॉर्मेशन को लिखना, पहली चीज हर एक इंफॉर्मेशन को लिखना, है ना, और उस इंफॉर्मेशन को डिटेल्ड में एक्सप्लेन करना और उसको फिर हिंदी में लिखना, है ना। तो इन सब चीजों में क्या लगता है, इन सब चीजों में टाइम लगता है। और इससे अच्छा चलो ये सब चीजें तो हो जाएंगी, उससे ज्यादा मैक्सिमम इंफॉर्मेशन, मैक्सिमम इंफॉर्मेशन और मैक्सिमम नॉलेज आप तक पहुंचा पाना जो मेरा मेन मोटो है, ये मेरा मेन मोटो है। आपको वो एजुकेशनल, वो एजुकेशन, वो नॉलेज दे देना या वो चीजें बता देना जो आसानी से आपको महंगे महंगे जो पेड बैचेस है ना वहां पर भी आपको नहीं मिलती हैं। ये मेरा मेन मोटिव है। तो इसमें थोड़ा सा क्या है, थोड़ा सा ये टाइम कंज्यूमिंग है, लेकिन ये ऐसी चीज है कि अगर आपने, अगर आपने इसको एक बार कर लिया ना और एक बार इसको रिवाइज कर लिया और फिर इनके बना लिए आपने नोट्स, तो मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूं कि आप इन चीजों को कभी नहीं भूल सकते, है ना। तो यही एक बस एक चीजें हैं जो क्या कहते हैं हमारे सामने आती हैं कि हमें क्या क्या करना है, कैसे करना है। तो सबसे बेस्ट तरीका है आप बुक्स पर मत जाइए, मैं आपको मैक्सिमम इंफॉर्मेशन यहाँ पर प्रोवाइड करा रहा हूँ, सारी चीज़ें आपके पास अवेलेबल हैं, लाइन टू लाइन है, हिंदी टू हिंदी है, एक एक चीज़ को मैं प्रॉपर एक्सप्लेन कर रहा हूँ। आपको कहीं ना तो बुक की ज़रूरत है और ना आपको किसी और चीज़ की ज़रूरत है। वैसे आप अपने रेफरेंस के लिए पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, क्योंकि नॉलेज का कोई एंड नहीं है, आप किसको कितना भी पढ़ सकते हैं ना। तो आप कर लीजिए, मुझे कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन आपके लिए ये मोर देन सफिशिएंट है, ये मैं कह सकता हूँ, है ना। और अगर आप इसको अच्छे से कर लेंगे तो मुझे लगता है कि काफ़ी हो जाएगा, है ना। कोशिश करेंगे कि अभी धीरे धीरे जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ता चले जाएगा तो मैक्सिमम मैक्सिमम ये क्या है, ये बेसिक है। देखिए जर्नल और लेजर, है ना, जर्नल और लेजर तक आप थोड़ा सा ऐसी चलिए, जब आप जर्नल और लेजर आपको बिल्कुल स्मूथली हो जाएंगे ना, तो मैं आपको फिर थोड़ा सा ना स्पीड बढ़ा दूंगा, बहुत नहीं बढ़ाऊंगा, थोड़ी सी स्पीड बढ़ा दूंगा, क्योंकि ये ऐसी बेसिक नॉलेज है, ऐसी बेसिक इन्फॉर्मेशन है जहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं और अटक जाती है गाड़ी। तो बने रहिए चैनल को, अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ करके सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मेरे पास आपके सब्सक्रिप्शन के अलावा कोई मोटिवेशन नहीं है। मैं आपको कितना भी मोटिवेट कर लूँ, कुछ भी कर लूँ, लेकिन मेरे पास तक जो आएगा वो मेरा सब्सक्राइब सब्सक्रिप्शन आएगा कि भाई आपने कितने लोगों ने मेरे को सब्सक्राइब किया है, कितने लोग मुझे देख रहे हैं और कितने लोगों तक मेरी नॉलेज पहुंच पा रही है। अगर दो चार पाँच दस लोगों तक मेरी नॉलेज पहुंचेगी या ये सारा कंटेंट पहुंचेगा तो मैं तो ऑटोमेटिकली डीमोटिवेट होना शुरू हो जाऊंगा, है ना। तो मेरे को मोटिवेशन मिलेगा आपकी हेल्प से। मैं आपको मोटिवेशन देने के लिए ऑल टाइम रेडी हूँ। आपको कोई क्वेरी है कमेंट बॉक्स में कर दीजिए, नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि बहुत सारे ऐसे होते हैं यार कमेंट बॉक्स में बेसिक सी चीज़ पूछ रहे हैं। एक बार हम क्लास में बैठे हुए थे, उस क्लास में लगभग लगभग सौ बच्चे थे। अब हमारी एक प्रॉब्लम आ गई कि भाई हमें एक डाउट था, अब हम बैठे हुए हैं और हम सोच रहे हैं कि ये कैसे पहुंचे। अब सौ बच्चों के बीच में उस बेसिक सी बात को पूछना, अब तो हमारे लिए बेसिक है खैर, हमारे लिए बड़ा कंफ्यूजिंग था कि यार कैसे पूछा जाए, सब बच्चे कहेंगे कि हो इसको ये भी नहीं पता कैसे आ गए, होता है ना एक अनसिक्योरिटी फील होती है। तो हम सर के पास गए लास्ट में, तो सर ने बाद में हमसे कहा कि अगर कोई भी डाउट क्वेरी हुआ करे तो पूछ लो। क्यों? क्योंकि जब तक आप पूछोगे नहीं आपका सॉल्यूशन नहीं होगा, और जब तक आपका सॉल्यूशन नहीं होगा आपको वो प्रॉपर नॉलेज नहीं मिल पाएगी। तो कोई हेडक नहीं है, आप कमेंट बॉक्स में कंफर्टेबल है कमेंट बॉक्स में डाल दो, आप मेल करना चाहते हो आप मेल कर दो, सब कुछ यूट्यूब पर अवेलेबल है। आपको इंस्टा पर भेजना है इंस्टा पर भेज दो, आपको फेसबुक पर भेजना है फेसबुक पर भेज दो, आपको टेलीग्राम पर भेजना है, यार इतने सारे प्लेटफॉर्म है, कहीं भी भेज दो क्वेरी, मैं बैठा हूँ सोल्व करने के लिए। वो क्वेरी आप अगर भेजेंगे तो वो आपको सॉल्व ही मिलेगी उसी प्लेटफॉर्म पर, है ना। ये चीज़ मैं आपको बोल रहा हूँ। तो बने रहिए, बाकी फिर कल मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, बने रहिए और पढ़ते रहिए। और हाँ, एक इंपॉर्टेंट बात, सब्सक्राइब कर दो, है ना। चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। जय हिंद।